रिकोर्डिंग स्टार्ट हो गई अब बात करते हैं कुछ थोड़ी सी यहां बैटके फोन को रख देते हैं साइड में साइलेंट करके जो भी मेरे सब्सक्राइबर वीडियो देख रहे हैं उनका बहुत बहुत थैंक्यो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और जो लोग न है और आई बटन में कुछ लिंक दे दूँआ मैं उपर वीडियो के एक दो देख सकते हैं लेकिन पहले ये वीडियो देख लो जरूर इसको स्किप्प मत करना है चलो पहले बनाते हैं अपनी कोफी फिर आगे बात करेंगे वीडियो में दूसरे टोपिक पर दो टेबल स्पून ले लिए कोफी और दो टेबल स्पून ले लिए चीनी और ये चार पाउच हैं दो दो रुपे वाले नैस कैफे के ये डाली दो टेबल स्पून कोफी और ये डाली दो टेबल स्पून चीनी अब डालेंगे गरम पानी और दो टेबल स्पून डाल देते हैं गरम पानी अब इसको करेंगे विस्क किये रहा हमारा विसकर मिक्स मिक्स्चर का कलर मिक्स करते-करते होने लग गया लाइट अब यह कुछ थिक चोपलेट चैसी बन गी है मुझे लगता है कि यह रेडी है लास में लाया और इसके उपर डालेंगे अपनी कोफी जो भी हमने विस्क किया बहुत देर लगा के 15-20 मिनट लगे हाथ दुके अब डालते हैं इसके उपर और देखते हैं फिर और यह हमने सजा दी और फाइनली यह बनी है कोफी और इसमें यह है कोफी जो अभी अभी बनाई है 20-25 मिनट की महनत लगा के और अब पता चलेगा टेस्ट कैसा है जब इसको पी के देखूंगा फिलहाल तो देखने में ठीक ही लग रही है कुछ नया सा कॉंसेप्ट है बहुत जादा फेमस है देख लेते हैं रीव्यू करके खुद की कि क्यासा लगता है इसको मिक्स ना करो तो इसमें से कोई टेस्ट नहीं आता अभी तक मिक्स नहीं चल रही है अब यह हो गया थोड़ी मिक्स और अब ठीक है देखते हैं मुझे तो simple cold coffee जैसा ही टेस्ट लग रहा है जार इसमें कुछ नया तो नहीं दिखाई दे रहा है क्या यह simple cold coffee है comment में मुझे बता दो अगर किसी को पता है तो cold coffee जैसा ही टेस्ट आ रहा है मुझे कुछ खास फरक नहीं लग रहा और mix करने में भी इसको थोड़ी सी problem आती है तेज फ्लेवर की कोल्ड कोफी का टेस्ट आ रहा है कुछ खास ऐसा टेस्ट तो मुझे रिफरेंट लगा नहीं पता नहीं इतनी वाइरल क्यों है अब होगी तब ने बना ली अब भी ट्राई कर सकते हो एक बार लगता है 15-20 मिनट का तो काम है और अभी थोड़ा सा पास आक भी कुछ टीप्स दे सकता हूँ फोटोग्रफी वीडियोग्रफी और एडिटिंग को लेके हैला कि मैं कोई प्रो नहीं हूँ पर फिर भी थोड़ी बहुत अगर टीप्स मैं दे पाऊंगा तो मुझे अच्छा लगेगा अगर चाहते हैं तो प्लीज कमेंट करके बता दो और मैं वीडियो बनाने की फिर ट्राई करूँगा अच्छी सी क्योंकि अभी बाहर नहीं जा सकते तो घर पे से ही वीडियो बनाऊंगा और जो आप घर पे ही ट्राई कर सकते हैं ऐसे ही टिप्स होंगी बाहर खाने तो नहीं जा सकते इस टाइम पर घर पे बाहर की तरह त इसको भी खाएंगे और बहुत दिनों के बाद क्योंकि कोई function attend नहीं कर पा रहे है और भी lockdown है इसलिए मैं खड़े होके खा रहा हूं और मुझे feel भी ऐसी आ रही है कि मैं किसी function में हूँ तो फिर से एक बार एक दम मस्त flavor आ रहा है बार जैसे feeling आ रही है function जैसे feeling आ रही है COVID-19 अभी चल रहा है आपको पता अभी तो lockdown खुलने का पता नहीं कब तक खुलेगा और बस क्याना तो यहीं चाहेंगे कि घर बैठे रहो फालतू में बाहर मत खुमो बिल्कुल भी दुकान पे कोई समान लेने जाना भी पड़ता है तो थोड़ी देर के लिए जाओ और समान अगर फालतू में ला रही हो तो प्लीज मत जाओ स्थिती अभी तो कंडिशन खराब हो ही रही है अभी ठीक नहीं है कंट्रोल में नहीं है और लोगडाउन को हम भी नहीं चाहेंगे कि बढ़े करतारपुर साहिब की मेरी ट्रेवल जो व्लोग था उस पे बहुत लोगों ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट और प्यार दिया है अब तक उसका लिंक में उपर आई बटन में दे दे तहूं आप देख सकते हो अगर किसी ने नहीं देखी है और अगर पसंद आए तो चैनल क कि वीडियो का टाइम और वीडियो का डे क्या रहेगा फिक्स चलिए फिर चलते हैं फिर मिलते हैं भी नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी तब तक के लिए बाई बाई